प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। मैं डॉक्टर विजय कुमार चावला, राजकीय मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय क्योड़क जिला कैथल में हिंदी प्राध्यापक के पद पर कार्यरत हूँ। आज मैं आपके समक्ष कक्षा दसवीं के हिंदी के पाठ्यक्रम में निहित वाच्य विषय को लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ। आज की प्रस्तुति के माध्यम से मैं आपको वाच्य क्या है, वाच्य के कितने भेद हैं तथा हिंदी व्याकरण में वाच्य का क्या महत्व है, इसका विस्तार से अध्ययन करवाऊँगा। आओ अपनी प्रस्तुति की ओर आपको ले चलता हूँ। विद्यार्थियों, आज की प्रस्तुति के उद्देश्य निम्न प्रकार से हैं। इस प्रस्तुति के अंत तक आप समझ पाएंगे वाच्य क्या है, वाच्य के कितने भेद हैं, वाच्य के भेदों का उदाहरण सहित वर्णन, वाच्य परिवर्तन कैसे करें तथा हिंदी व्याकरण में वाच्य परिवर्तन का क्या महत्व है, या अन्य शब्दों में हम कहें तो हिंदी व्याकरण में वाच्य का क्या महत्व है, आप इसका ज्ञान प्राप्त कर पाएंगे। आज की प्रस्तुति में आपको चित्र दिखाते हुए करना चाहूँगा। विद्यार्थियों, सर्वप्रथम आप इन चित्रों को ध्यानपूर्वक देखें। मैं आपसे इसके उपरांत कुछ प्रश्न करूंगा, इसलिए आप जो भी चित्र आपको दिखाया जाए उसे ध्यानपूर्वक देखें कि उसमें कौन है तथा क्या-क्या काम या कार्य हो रहा है। दूसरा चित्र स्क्रीन पर आपके समक्ष है, इसे भी ध्यानपूर्वक देखें कि इसमें आप क्या देख पा रहे हो। लो, अब आपके समक्ष स्क्रीन पर तीसरा चित्र मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ, इसे भी ध्यानपूर्वक देखें।
विद्यार्थियों, यह अंतिम चित्र स्क्रीन पर आपके समक्ष दिखाया जा रहा है। इसे भी ध्यानपूर्वक देखें। अब इसके उपरांत हम इन चित्रों पर चर्चा करेंगे कि इनमें क्या-क्या हो रहा है। आओ देखें चित्रों में क्या-क्या हो रहा है। पहला चित्र जो आपने देखा उसमें बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं। दूसरा चित्र जो आपने देखा था उसमें क्या हो रहा था? लड़की सो रही है। तीसरे चित्र में हमने क्या पाया कि बच्चे पतंग उड़ा रहे हैं। और चौथे चित्र में हमने क्या देखा? बच्चे से पढ़ा नहीं जाता। विद्यार्थियों, अब स्लाइड को ध्यानपूर्वक देखें व समझें, क्योंकि मैं अब आपको अपने विषय की ओर अग्रसर कर रहा हूँ। पहले दृश्य में हमने क्या पाया था कि बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं। तो इस वाक्य में बच्चे क्या भूमिका अदा कर रहा है व्याकरण की दृष्टि से? पद कर्ता का, फुटबॉल कर्म का, और खेलना यहाँ क्या है? क्रिया। इसी प्रकार दूसरे वाक्य में देखिए, लड़की सो रही है, यहाँ लड़की कर्ता है, कर्म का अभाव है तथा सोना क्रिया है। अब तीसरे वाक्य को ध्यानपूर्वक देखें, बच्चे पतंग उड़ा रहे हैं। यहाँ विद्यार्थियों, बच्चे जो है वह कर्ता का कार्य कर रहा है, पतंग यहाँ कर्म का कार्य कर रहा है और खेलना इस वाक्य में क्रिया की भूमिका अदा कर रहा है। चौथे वाक्य में देखिए, बच्चे से पढ़ा नहीं जाता। यहाँ बच्चे क्या है? कर्ता। पढ़ना क्या है? क्रिया। और यहाँ ना तो कर्ता प्रधान है न कर्म प्रधान, यहाँ भाव प्रधान है। विद्यार्थियों, इन चारों वाक्यों में ध्यान देने योग्य तथ्य कौन-कौन से हैं, मैं आपको समझाता हूँ, ध्यानपूर्वक सुनिए। वाक्य में क्रिया के लिंग वचन या तो कर्ता के अनुसार होंगे या कर्म या भाव के अनुसार। ध्यान से सुनिए, वाक्य में क्रिया के लिंग वचन या तो कर्ता के अनुसार होंगे या कर्म या भाव के अनुसार। दूसरा, वाक्य में या तो कर्ता प्रधान होता है या कर्म या भाव। तीसरा महत्वपूर्ण तथ्य जो सामने निकल कर आता है वह यह है कि वाक्य में या तो सकर्मक क्रिया होगी, अन्यथा अकर्मक क्रिया। और चौथा तथा अंतिम तथ्य जो निकल कर सामने आता है वह यह है कि वाक्य और क्रिया में वाच्य का अपना ही एक महत्वपूर्ण स्थान होता है। तो विद्यार्थियों, आज का जो हमारा विषय है वो आपके समक्ष है वाच्य। वाच्य का शाब्दिक अर्थ क्या है? वाच्य का शाब्दिक अर्थ है बोलने का विषय। मनुष्य जब कुछ बोलता है तो अपने भीतर वह विषय लेकर चलता है या किसी विषय पर वह अपने विचार अभिव्यक्त करता है। तो यही बोलने का विषय हिंदी व्याकरण में वाच्य के नाम से जाना जाता है। वाच्य की परिभाषा। वाच्य क्रिया का वह रूप है जिससे यह ज्ञात होता है कि वाक्य में कर्ता प्रधान है, कर्म प्रधान है अथवा भाव प्रधान है। क्रिया के लिंग एवं वचन उसी के अनुरूप होते हैं। अन्य शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि क्रिया के जिस रूप से यह ज्ञात हो कि वाक्य में क्रिया द्वारा बताए गए विषय में कर्ता, कर्म अथवा भाव में से कौन प्रमुख है, उसे वाच्य कहते हैं। आओ अब देखें कि वाच्य के उदाहरण कौन-कौन से हैं। अमन पुस्तक पढ़ता है। इस वाक्य में कर्ता प्रधान है। अमन के द्वारा पुस्तक पढ़ी जाती है। इसमें कर्म प्रधान है। उससे पढ़ा नहीं जाता। इसमें भाव प्रधान है। विद्यार्थियों, हमने पाया कि वाच्य में या तो कर्ता प्रधान होता है या कर्म प्रधान या भाव प्रधान। तो वाच्य के भेद भी इन्हीं के अनुरूप होते हैं। पहला भेद है कर्तृवाच्य, जिसमें कर्ता की प्रधानता होती है। कर्मवाच्य, जिसमें कर्म की प्रधानता होती है। और भाववाच्य, जिसमें भाव की प्रधानता होती है। तो इन्हें ध्यानपूर्वक समझ लें। जिस वाक्य में कर्ता की प्रधानता पाई जाए, वहाँ कर्तृवाच्य पाया जाता है। और जहाँ कर्म की प्रधानता होती है, वहाँ कर्मवाच्य, और जहाँ कर्ता और कर्म प्रधान ना होकर भाव प्रधान होता है, उस वाक्य में भाववाच्य पाया जाता है। अब हम कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य की पहचान सहित, उदाहरण सहित परिभाषा का आगे अध्ययन करेंगे। ध्यानपूर्वक सुनना ताकि आप इन तीनों के बारे में विस्तृत ज्ञान प्राप्त कर पाएँ। वाच्य परिवर्तन में आपको इनका ज्ञान होने के उपरांत काफ़ी सहायता मिलेगी। सर्वप्रथम आओ कर्तृवाच्य क्या है इसे जान लें। क्रिया के जिस रूप में कर्ता प्रधान हो, ध्यानपूर्वक सुने, जिस रूप में कर्ता प्रधान हो उसे कर्तृवाच्य कहते हैं। इसमें लिंग एवं वचन प्रायः कर्ता के अनुसार होते हैं। अथवा एक और परिभाषा आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। क्रिया के जिस रूप से यह प्रकट हो कि वाक्य में क्रिया का उद्देश्य कर्ता है, उसे कर्तृवाच्य कहते हैं। कर्तृवाच्य में क्रिया का मुख्य बिंदु कर्ता होता है। स्क्रीन पर आपके समक्ष कर्तृवाच्य का उदाहरण प्रस्तुत कर रहा हूं, इसे ध्यानपूर्वक देखें। आपके समक्ष एक चित्र है। चित्र में आप देख पा रहे हैं कि बच्चे तरबूज खा रहे हैं। बच्चे तरबूज खा रहे हैं। इस वाक्य में मुख्य विषय जो है वह कर्ता है और कर्ता का स्थान यहाँ कौन निभा रहा है? बच्चे। तो बच्चे यहाँ कर्ता है और यह कर्तृवाच्य का उदाहरण है।
दूसरा उदाहरण आपके समक्ष है। चित्र को ध्यानपूर्वक देखिए। चित्र के नीचे लिखा हुआ है, मजदूर इमारत बना रहे हैं। इस वाक्य में मजदूर क्रिया का मुख्य विषय है, अर्थात कर्ता है और यह कर्तृवाच्य का उदाहरण है। एक और तस्वीर ध्यानपूर्वक देखिए। इस तस्वीर में आप देख पा रहे हैं कि लड़का गेंद से खेल रहा है। तो विद्यार्थियों, यहाँ भी कर्ता की प्रमुखता विद्यमान है, अतः यह वाक्य भी कर्तृवाच्य का उदाहरण है। हमने तीनों तस्वीरों के माध्यम से यह जाना कि जिस वाक्य में कर्ता की प्रधानता होती है उसे कर्तृवाच्य कहते हैं। आओ अब आपको कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य समझाता हूँ। कर्तृवाच्य में सकर्मक एवं अकर्मक दोनों क्रियाओं का प्रयोग होता है। ध्यान से सुनिए, कर्तृवाच्य में सकर्मक एवं अकर्मक दोनों क्रियाओं का प्रयोग होता है। उदाहरण देखें, राम पुस्तक पढ़ता है। राम पुस्तक पढ़ता है में सकर्मक क्रिया विद्यमान है। इसकी पहचान हम कैसे करेंगे, ध्यान से समझ लीजिए। क्रिया से पूर्व क्या प्रश्न का यदि कोई उत्तर मिलता है तो उस वाक्य में सकर्मक क्रिया पाई जाती है। जैसे यहाँ इस वाक्य में यदि हम प्रश्न करें क्या पढ़ता है और उत्तर मिलता है हमें पुस्तक, तो यहाँ पुस्तक सकर्मक क्रिया की ओर इशारा प्रदान करती है। यह दर्शाती है कि इस वाक्य में सकर्मक क्रिया विद्यमान है। अब दूसरा वाक्य देखिए, सीता सो रही है। जब क्रिया से पूर्व क्या प्रश्न का उत्तर ना मिले तो वहाँ अकर्मक क्रिया होती है। अन्य शब्दों में क्रिया से पूर्व यदि हम कौन प्रश्न लगाकर देखते हैं और उसका यदि उत्तर हमें मिलता है तो वह अकर्मक क्रिया की ओर हमें ले जाता है। जैसे कौन सो रही है? सीता। तो यहाँ इस वाक्य में अकर्मक क्रिया विद्यमान है। अकर्मक क्रिया में कर्म का अभाव होता है, इसमें कर्म नहीं पाया जाता।
आओ, कर्मवाच्य क्या है, अब इसे जानें। क्रिया के उस रूपांतर को कर्मवाच्य कहते हैं जिससे यह ज्ञात हो कि वाक्य में कर्ता की प्रमुखता ना होकर कर्म की प्रमुखता है। अन्य शब्दों में, क्रिया के जिस रूप में कर्म प्रधान हो उसे कर्मवाच्य कहते हैं। इसकी एक और परिभाषा आपको मैं बताता हूँ। जहाँ क्रिया का संबंध सीधा कर्म से हो तथा क्रिया का लिंग तथा वचन कर्म के अनुसार हो उसे कर्मवाच्य कहते हैं। इससे पूर्व कर्तृवाच्य में हमने क्या पढ़ा था कि क्रिया के जिस रूप में कर्ता प्रधान हो उसे कर्तृवाच्य कहते हैं। और यहाँ क्या पाया हमने कि क्रिया के जिस रूप में कर्म प्रधान हो उसे कर्मवाच्य कहते हैं। आओ इसके उदाहरणों की ओर चलें। पहला उदाहरण देखें। बच्चों द्वारा गेंद से खेला जा रहा है। विद्यार्थियों, स्लाइड को ध्यानपूर्वक देखिए। चित्र में आप देख पा रहे हैं कि बच्चे गेंद से खेल रहे हैं, लेकिन यहाँ जो वाक्य लिखा हुआ है बच्चों द्वारा गेंद से खेला जा रहा है, यहाँ कर्म की प्रधानता है तथा सकर्मक क्रिया है। इसके अतिरिक्त विद्यार्थियों, जिस वाक्य में कर्ता के उपरांत से, द्वारा या के द्वारा में से किसी एक का प्रयोग हो और उस वाक्य में कर्म उपलब्ध हो या कर्म की प्रधानता हो तो उस वाच्य को कर्मवाच्य कहते हैं। अब इस उदाहरण को भी आप देखिए। स्लाइड पर आप जो चित्र देख रहे हैं उसमें बच्चे शतरंज खेल रहे हैं। नीचे वाक्य लिखा हुआ है, बच्चों द्वारा शतरंज खेली जा रही है। यहाँ भी विद्यार्थियों कर्म की प्रधानता है, सकर्मक क्रिया है, अतः यह वाक्य कर्मवाच्य का उदाहरण है। आओ विद्यार्थियों, अब कुछ एक ऐसी बातें मैं आपको बता रहा हूँ जिन्हें आपको ध्यान रखना होगा। पहला, कर्मवाच्य में कर्म उपस्थित रहता है और क्रिया सकर्मक होती है। कर्मवाच्य के वाक्यों में प्रायः क्रिया जा का रूप लगाया जाता है। जैसे उदाहरण देखिए आप, पुजारी पूजा करता है।
पुजारी पूजा करता है। यह कर्तृवाच्य का उदाहरण है, अर्थात यह कर्तृवाच्य है। अब इसका जब हम वाच्य परिवर्तन करेंगे तो कर्मवाच्य में इसको परिवर्तित यदि हम करते हैं तो क्या पाते हैं? पुजारी द्वारा पूजा की जाती है। पुजारी द्वारा पूजा की जाती है। यहाँ कर्तृवाच्य में जो क्रिया करता है, जब उसे हमने कर्मवाच्य में परिवर्तित किया तो वह क्रिया जा का रूप ग्रहण कर लेती है या उसने ग्रहण कर लिया है, की जाती है। तो यहाँ करता है किसमें परिवर्तित हुआ? की जाती है। दूसरा ध्यान रखने योग्य जो बात है वह यह है कि इस वाच्य में कर्ता के बाद से, द्वारा या के द्वारा का प्रयोग किया जाता है। जैसे तुलसीदास द्वारा रामचरितमानस की रचना की गई, तो कर्ता कौन है? तुलसीदास। तो कर्ता के उपरांत क्या लगाया हमने? द्वारा। तुलसीदास द्वारा या तुलसीदास के द्वारा रामचरितमानस की रचना की गई। अगली ध्यान रखने योग्य बात जो है वह आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ, ध्यान से सुनिए। कर्मवाच्य में कभी-कभी कर्ता का लोप या अभाव पाया जाता है। जैसे एक उदाहरण बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिए। पेड़ लगा दिए गए हैं, पेड़ लगा दिए गए हैं, इस वाक्य में कर्मवाच्य है परंतु कर्ता का अभाव है। इसी प्रकार अगली ध्यान रखने योग्य बात ध्यान से सुनिए। कर्मवाच्य में असमर्थता सूचक वाक्यों में के द्वारा के स्थान पर से का प्रयोग किया जाता है। ऐसा केवल नकारात्मक वाक्यों में किया जाता है। जैसे मजदूर से यह भारी पत्थर नहीं उठाया गया। यहाँ द्वारा के स्थान पर से का प्रयोग हुआ है। क्यों हुआ है? क्योंकि इस वाक्य में असमर्थता का बोध हो रहा है, अर्थात मजदूर पत्थर उठाने में असमर्थ है, इसलिए यहाँ कर्मवाच्य में से का प्रयोग किया गया है।
कर्तृवाच्य तथा कर्मवाच्य करने के उपरांत आओ जानें भाववाच्य क्या है। क्रिया के जिस रूप में ना तो कर्ता की प्रधानता हो, न कर्म की, बल्कि क्रिया का भाव ही प्रधान हो, वहाँ भाववाच्य पाया जाता है या वहाँ भाववाच्य होता है। विद्यार्थियों, इस वाच्य में कर्ता अथवा कर्म की नहीं, बल्कि भाव अर्थात क्रिया के अर्थ की प्रधानता होती है। जैसे धूप में चला नहीं जाता, मुझसे उठा नहीं जाता, ये दोनों उदाहरण भाववाच्य के हैं। यहाँ कर्ता अथवा कर्म की प्रधानता ना होकर भाव की प्रधानता विद्यमान है। भाववाच्य के संदर्भ में जो बातें हमें ध्यान रखनी होंगी वे बातें निम्न प्रकार से हैं। भाववाच्य का प्रयोग विवशता, असमर्थता व्यक्त करने के लिए होता है। भाववाच्य में प्रायः अकर्मक क्रिया का प्रयोग होता है। यह सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है। दोबारा सुन लें, भाववाच्य में प्रायः अकर्मक क्रिया का प्रयोग होता है। अगला पॉइंट या अगला बिंदु क्या है? भाववाच्य में प्रयुक्त क्रिया सदा पुल्लिंग और अकर्मक और एकवचन होती है। और अंतिम ध्यान देने योग्य बात है, भाववाच्य को केवल कर्तृवाच्य में बदला जा सकता है। तो विद्यार्थियों, फिर से एक बार दोहरा रहा हूँ, ध्यान से सुनिए। भाववाच्य में विवशता, असमर्थता व्यक्त करने वाले भावों को स्थान प्रदान किया जाता है। इसमें केवल अकर्मक क्रिया पाई जाती है। भाववाच्य में प्रयुक्त क्रिया सदा पुल्लिंग, अकर्मक और एकवचन होती है तथा भाववाच्य को केवल कर्तृवाच्य में ही बदला जा सकता है। आओ भाववाच्य के कुछ उदाहरणों को जान लें। पहला है, चलो अब चला जाए। दूसरा, ऐसी तेज धूप में कैसे चला जाएगा। तीसरा, विधवा से रोया भी नहीं जाता। चौथा वाक्य, उस मोटे व्यक्ति से चला नहीं जाता। तथा बच्चों, अंतिम वाक्य जो आपके समक्ष उदाहरण के रूप में प्रस्तुत कर रहा हूँ वह यह है कि चलो घूमने चला जाए। ये कुछ एक उदाहरण मैंने आपको बताए, इसके अतिरिक्त भाववाच्य के अनेक उदाहरण आपको मिलेंगे। आप इनमें पाएंगे कि इनमें अकर्मक क्रिया ही पाई जाती है तथा भाववाच्य में प्रयोग में लाई जाने वाली क्रिया सदा पुल्लिंग, अकर्मक और एक वचन होती है। वाच्य परिवर्तन। विद्यार्थियों, हमने वाच्य के तीनों भेदों का उदाहरण सहित अध्ययन किया। अब हम वाच्य परिवर्तन कैसे किया जाता है इसका अध्ययन करेंगे। वाच्य परिवर्तन के अंतर्गत तीनों प्रकार के वाच्यों को परस्पर परिवर्तित किया जाता है, जैसे कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य में वाच्य परिवर्तन, कर्तृवाच्य से भाववाच्य में वाच्य परिवर्तन, कर्मवाच्य से कर्तृवाच्य में वाच्य परिवर्तन तथा भाववाच्य से कर्तृवाच्य में वाच्य परिवर्तन। कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य में वाच्य परिवर्तन। ध्यान से सुनिए व समझिए। कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य बनाने के लिए सबसे पहले यदि कर्ता के बाद ने परसर्ग अर्थात कारक चिन्ह लगा हो तो उसे हटाकर द्वारा, के द्वारा तथा से का प्रयोग किया जाता है। दूसरा, कर्म के साथ कोई परसर्ग या कारक चिन्ह हो तो उसे हटा दिया जाता है। तीसरा, कर्तृवाच्य की मुख्य क्रिया को सामान्य भूतकाल में परिवर्तित किया जाता है। और अंतिम, परिवर्तित क्रिया के साथ जाना क्रिया का काल, पुरुष, वचन और लिंग के अनुसार जो रूप हो उसे जोड़कर साधारण क्रिया को संयुक्त क्रिया में बदला जाता है। तो ये कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य बनाने के नियम हैं, इनका हमने पालन करना है। कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य के उदाहरण। आओ मैं आपको कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य के कुछ उदाहरण स्लाइड के माध्यम से समझाता हूँ। पहला वाक्य ध्यान से सुनिए। हालदार साहब ने पान खाया। विद्यार्थियों, यह वाक्य कर्तृवाच्य के अंतर्गत आता है। अब हम इसे कर्मवाच्य में परिवर्तित करेंगे। हालदार साहब द्वारा पान खाया गया। यहाँ आप देखिए, ने परसर्ग जो कर्तृवाच्य में आया है उसे हमने कर्मवाच्य बनाते वक्त हटा करके उसके स्थान पर द्वारा का प्रयोग किया है। तो हालदार साहब द्वारा पान खाया गया। अब दूसरा वाक्य देखिए, गायक ने मधुर गीत गाया। यह भी कर्तृवाच्य है।
अब इसका हम रूप परिवर्तित कर्मवाच्य में करेंगे। गायक द्वारा मधुर गीत गाया गया। यहाँ भी ने परसर्ग को हटाकर द्वारा का प्रयोग किया गया है। अब तीसरा वाक्य ध्यानपूर्वक सुनिए। बाल गोविंद भगत प्रभातियां गाते थे। ये भी कर्तृवाच्य है। जब इसका हम रूप परिवर्तित करेंगे कर्मवाच्य में, बाल गोविंद भगत के द्वारा प्रभातियां गाई जाती थीं। तो यहाँ पर क्या हुआ, जो है जा का रूप आ गया, गाई जाती थीं। तो ये तीनों वाक्यों में सकर्मक क्रिया विद्यमान है। चौथा उदाहरण आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं, ध्यान से सुनिए। मनुष्य ने आग का आविष्कार किया। विद्यार्थियों, यह भी कर्तृवाच्य है। जब हम इसका रूप कर्मवाच्य में बदलेंगे तो ने हट जाएगा, मनुष्य के द्वारा आग का आविष्कार किया गया। यह कर्मवाच्य के रूप में परिवर्तित हुआ। पांचवा वाक्य देखिए, चलो खाना खाते हैं, चलो खाना खाते हैं। इसका जब हम वाच्य परिवर्तन करेंगे तो ये बनेगा चलो खाना खाया जाए, चलो खाना खाया जाए। और अंतिम वाक्य ध्यान से सुनिए, मरीज पानी नहीं पी सकता। कर्तृवाच्य है, मरीज पानी नहीं पी सकता। तो क्या बना? मरीज द्वारा पानी नहीं पिया जाता, मरीज द्वारा पानी नहीं पिया जाता। तो ये थे कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य के उदाहरण। अब हम करेंगे कर्तृवाच्य से भाववाच्य में बदलना, अर्थात कर्तृवाच्य से भाववाच्य में किस प्रकार परिवर्तन किया जा सकता है या वाच्य परिवर्तन कैसे संभव हो सकता है। ध्यान से सुनिए। इसके अंतर्गत भाववाच्य में मुख्य रूप से निषेधात्मक वाक्य आते हैं। निषेधात्मक जिसमें ना नहीं का प्रयोग होता है। भाववाच्य बनाते समय ने परसर्ग हटाकर से जोड़ दिया जाता है तथा क्रिया में आवश्यक बदलाव कर दिया जाता है। इसके अंतर्गत आवश्यकता अनुसार निबंध सूचक नहीं का प्रयोग होता है। उदाहरण आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं, ध्यान से सुनिए। मैं पढ़ नहीं सकती, मैं पढ़ नहीं सकती, यह कर्तृवाच्य है। इसका भाववाच्य बनेगा मुझसे पढ़ा नहीं जाता, मुझसे पढ़ा नहीं जाता।
आओ कर्तृवाच्य से भाववाच्य के उदाहरण की ओर बढ़ें। सर्वप्रथम मैं वाक्य पढ़कर सुना रहा हूँ, उन्हें आप ध्यानपूर्वक सुने। कर्तृवाच्य, बूढ़ी माँ चल नहीं सकती। बूढ़ी माँ चल नहीं सकती। इसको हमने भाववाच्य में बदलना है। तो बूढ़ी माँ से चला नहीं जाता। बूढ़ी माँ से चला नहीं जाता। दूसरा वाक्य सुनिए, राजन तेज दौड़ता है। राजन तेज दौड़ता है। इसका रूप परिवर्तित कैसे होगा? राजन से तेज दौड़ा जाता है। तीसरा वाक्य, वह लिख नहीं सका। वह लिख नहीं सका। इसका क्या हुआ? इसका रूप कैसे बदलेगा? ध्यान से सुनिए। इसका भाववाच्य बनेगा, उससे लिखा नहीं जा सका। उससे लिखा नहीं जा सका। आओ विद्यार्थियों, अब जानें कि कर्मवाच्य से कर्तृवाच्य में किस प्रकार वाच्य परिवर्तन संभव हो सकता है। ध्यान से सुनिए। पहला वाक्य, लोगों द्वारा मंत्री का स्वागत किया गया। अब यह जो रूप है आपके समक्ष, यह परिवर्तित रूप है। परिवर्तित का मतलब ये मूल रूप नहीं है। मूल रूप होता है कर्तृवाच्य। परिवर्तित रूप कौन से होते हैं? कर्मवाच्य और भाववाच्य। तो यहाँ लोगों द्वारा मंत्री का स्वागत किया गया कर्मवाच्य है, इसको हमने कर्तृवाच्य में बदलना है तो द्वारा हटेगा और उसकी जगह लगेगा ने। लोगों ने मंत्री का स्वागत किया। अब दूसरा उदाहरण देखिए आप, पुलिस द्वारा लाठीचार्ज किया गया, यह भी कर्मवाच्य है। इसको कर्तृवाच्य जब बनाना है तो द्वारा को हटा करके पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया। पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया। तीसरा वाक्य देखिए, बच्चों द्वारा फूल तोड़े गए, यह भी कर्मवाच्य है। इसको कर्तृवाच्य जब बनाएंगे तो बच्चों ने फूल तोड़े। तो विद्यार्थियों, कर्मवाच्य वह वाच्य होता है जिसमें सकर्मक क्रिया विद्यमान होती है। जब हम इसे कर्तृवाच्य में परिवर्तित करेंगे तो उसमें सकर्मक क्रिया आएगी।
अब अंतिम स्लाइड जो वाच्य परिवर्तन की आपके समक्ष है, वह है भाववाच्य से कर्तृवाच्य में बदलना। तो बच्चों, भाववाच्य क्या होता है? जिसमें अकर्मक क्रिया पाई जाती है। अब जब हम इसे कर्तृवाच्य बनाएँगे तो वहाँ पर भी अकर्मक क्रिया ही आएगी। जैसे, मुझसे इस पेड़ पर नहीं चढ़ा जाएगा। अब मुझसे, हमने क्या करना है? जो से को हटाना है, मुझ से का बन जाएगा मैं इस पेड़ पर नहीं चढ़ पाऊँगा। जा का रूप परिवर्तित करेंगे हम। दूसरा वाक्य, कुत्तों द्वारा भौंका जा रहा है। कुत्तों द्वारा भौंका जा रहा है। इसका क्या बनेगा? इसका उत्तर आएगा, कुत्ते भौंक रहे हैं। कुत्ते भौंक रहे हैं। ये कर्तृवाच्य बना। अगला वाक्य देखिए, उसके द्वारा पार्क में दौड़ा जाता है। उसके द्वारा पार्क में दौड़ा जाता है। उसके का क्या बन जाएगा? वह। वह पार्क में दौड़ता है। वह पार्क में दौड़ता है। तो यहाँ कर्तृवाच्य है। विद्यार्थियों, आज की प्रस्तुति को देखने के बाद आप क्या-क्या समझ पाए हो सारांश के रूप में, वह इस प्रकार है। वाच्य क्या है इसका आपको बोध हो गया होगा। वाच्य के कितने भेद हैं बताया आपको, तीन भेद हैं। वाच्य के भेदों का उदाहरण सहित वर्णन, यह भी मैंने आपको सचित्र विस्तार पूर्वक समझा दिया है, आपको समझ आ गया होगा। वाच्य परिवर्तन कैसे करें यह भी मैंने आपको उदाहरण सहित समझा दिया है। और अंततः हिंदी व्याकरण में वाच्य परिवर्तन का क्या महत्व है इसे भी आप जान चुके हैं। आओ पुनरावृत्ति करें। उचित शब्द लिखकर वाक्य पूरा करें। विद्यार्थियों, मैं आपके समक्ष वाक्य पढ़ के सुना रहा हूँ। कोष्टक में जो इसके ऑप्शन दिए हैं वह भी पढ़कर सुनाऊंगा, ध्यानपूर्वक सुनिए। कर्म वाच्य में डैश उपस्थित रहता है। आप अपना उत्तर बताना है आपको, कर्म रहता है या भाव। तो कर्म वाच्य में क्या रहता है?
दूसरा वाक्य ध्यान से सुनिए। डैश में अकर्मक और सकर्मक दोनों प्रकार की क्रिया का प्रयोग किया जाता है।
कर्म। सकर्मक क्रिया होती है ना, कर्म प्रमुख होता है, कर्म की प्रधानता होती है, तो यहाँ कर्म उपस्थित रहता है।
तो कौन सा वाच्य है? कर्तृवाच्य या भाववाच्य? तो इसका उत्तर क्या आएगा? कर्तृवाच्य, क्योंकि भाववाच्य में केवल अकर्मक क्रिया का प्रयोग होता है। तीसरा वाक्य ध्यान से सुनिए। तुलसीदास द्वारा रामचरितमानस की रचना की गई। यह किस प्रकार का वाच्य है? कर्तृवाच्य या कर्मवाच्य?
विद्यार्थियों, यह कर्मवाच्य का उदाहरण है, अर्थात यहाँ कर्मवाच्य है क्योंकि इसमें द्वारा का प्रयोग किया गया है और यह कर्तृवाच्य का परिवर्तित रूप है।
चौथा वाक्य देखिए, डैश में अकर्मक क्रिया का प्रयोग होता है, भाववाच्य में या कर्मवाच्य में? तो किसमें होता है? भाववाच्य में, क्योंकि कर्मवाच्य में तो सकर्मक क्रियाएं विद्यमान होती हैं। स्लाइड को ध्यानपूर्वक देखिए। निम्नलिखित वाक्यों के वाच्य का नाम बताएं। मैं वाक्य पढ़ के सुनाऊंगा, ऑप्शन भी बताऊंगा, आपने उनको पहचान कर यह बताना है कि कौन सा वाच्य है। पहला वाक्य, वह रामलीला देख रहा है। कौन सा वाच्य है? कर्तृवाच्य या भाववाच्य? तो जो मूल रूप होता है वाच्य का वह कर्तृवाच्य कहलाता है, जो परिवर्तित होता है वह कर्मवाच्य या भाववाच्य। तो यहाँ कर्तृवाच्य है। दूसरा वाक्य, मोहन से चला नहीं जाता, कर्मवाच्य है या भाववाच्य? देखकर ध्यानपूर्वक बताएं। यहाँ भाववाच्य है। तीसरा, उससे पत्र नहीं पढ़ा जाता, कर्मवाच्य है या भाववाच्य? तो यहाँ कर्मवाच्य है, पत्र कर्म है। और अंतिम वाक्य, उन्होंने कैप्टन की देशभक्ति का सम्मान किया। उन्होंने कैप्टन की देशभक्ति का सम्मान किया। यह कर्तृवाच्य है या भाववाच्य? तो यहाँ कर्तृवाच्य है क्योंकि यह मूल रूप है, परिवर्तित रूप नहीं है। और अंतिम जो स्लाइड आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ आज की प्रस्तुति की, वह है मिलान करें। भाव की प्रधानता क्या कहलाती है? भाववाच्य। कर्ता की प्रधानता किसमें पाई जाती है? कर्तृवाच्य। कर्म की प्रधानता का मेल किससे होगा? कर्मवाच्य। और बोलने का विषय क्या कहलाता है विद्यार्थियों? वाच्य। मुझे उम्मीद ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की प्रस्तुति आपको अच्छी तरह समझ आ गई होगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।